गुड मॉर्निंग एवरीवन तो एक नया दिन फिर से स्टार्ट हो चुका है और मैं आ गई हूँ मेरे किचन में। तो चलिए आज कुछ स्पेशल बनाते हैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ हम गुजरातियों की फेवरेट डिश। तो आज हम बनाएँगे दाल ढोकली। दाल ढोकली एवरी संडे 70 से 80 परसेंट गुजरातियों के घर में बनती होगी, क्योंकि संडे सबको छुट्टी होती है और सब घर पे होते हैं और ये दाल ढोकली गर्मा गर्म ही खाई जाती है। इसे टिफ़िन में हम नहीं ले जा सकते क्योंकि ठंडी हो जाएगी तो जम जाएगी, इसीलिए इसे गर्मा गर्म ही खाया जाता है। तो चलिए बनाते हैं दाल ढोकली। तो दाल ढोकली बनाने के लिए हमें यहाँ पे चाहिए तुअर की दाल। रेगुलर हम जितनी दाल लेते हैं उससे थोड़ी सी कम लेंगे। तो यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप जितनी तुअर दाल ली है। एक्चुअली मैं डेली वन कप लेती हूँ, लेकिन 25 परसेंट मैंने कम ली है, मतलब कि वन फोर्थ कप ली है और उसे भीगने के लिए छोड़ दिया है। दाल ढोकली के साथ चावल खाया जाता है, तो यहाँ पे मैंने चावल भी ले लिए हैं और उन्हें अच्छे से धो के भीगने के लिए छोड़ दिया है। और अब मैं धो लूँगी दाल। तो दाल थोड़ी सी भीग जाएगी तो फटाफट से धुल जाएगी, इसीलिए मैं पहले दाल को भिगो के रख देती हूँ। दाल को भी मैंने दो से तीन बार अच्छे से धो लिया है और अब इसके अंदर डाल दिया है एक से डेढ़ गिलास पानी। और अब मैं लेके आ गई हूँ फ्रिज से टमाटर। यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं और टमाटर को मैं काट लूँगी। तो इसे बहुत मोटा नहीं काटना है, मतलब कि एकदम बारीक भी नहीं चाहिए और बहुत ही बड़ा भी नहीं काटना है, मीडियम साइज़ का हमें इसे कट कर लेना है। तो चलिए दोनों टमाटर को मैंने कट कर लिया है और ये टमाटर को हम डाल देंगे दाल के अंदर, क्योंकि दाल के अंदर ये टमाटर पक जाएँगे तो एकदम सॉफ्ट हो जाएँगे और उसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आएगा। अब दाल के अंदर मैंने डाल दिया है एक चम्मच भर के नमक, एक चम्मच हल्दी और आधा चम्मच भर के मैंने इसके अंदर हींग डाली है। यहाँ पर हींग ऐड करने से दाल में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो चलिए अब दाल और चावल दोनों को हम कुक करने के लिए छोड़ देते हैं। मैंने मीडियम फ्लेम रख दिया है और अब यहाँ ढोकली के लिए आटा गूंथ लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने बारीक वाला आटा लिया है जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। तो मैंने दो कटोरी भर के आटा ले लिया है। उसके अंदर डाल दिया है आधा चम्मच भर के हल्दी, एक चम्मच मिर्च पाउडर, एक चम्मच भर के धनिया ज़ीरा पाउडर और आधा चम्मच भर के मैंने इसमें अजवाइन डाल दी है मसल के। और अब दो से तीन चम्मच भर के इसके अंदर डाल देंगे तेल। और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे आप कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ती डाली है। यहाँ पे आप कसूरी मेथी या फिर जो मेथी की भाजी आती है वो भी ऐड कर सकते हो। और अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैंने आटा गूँथ लिया है। यहाँ पे हमें आटा थोड़ा सख्त रखना है, मतलब कि पराठे का आटा जो हम गूँथते हैं पराठे के लिए उससे थोड़ा सा सख्त होना चाहिए। तो चलिए दाल और चावल भी पक गए हैं और अब मैं फ्रिज से लेके आ गई हूँ थोड़ी सी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार मिर्च ले ली है और इन्हें बारीक चॉप कर लिया है। मिर्च में इस तरह बीच में से एक कट लगा देंगे तो ऐसा करने से मिर्च हमारी एकदम बारीक चॉप हो जाएगी। तो चलिए मिर्च भी मैंने कट कर ली है और अब दाल को देख लेते हैं। तो दाल भी अच्छे से पक गई है और अब इसे विस्कर से थोड़ी सी विस्क कर लेते हैं। इसके अंदर आप ब्लेंडर भी चला सकते हो। तो ऐसा करने से दाल एकदम महीन पिस जाएगी, लेकिन मुझे थोड़ी सी दरदरी दाल पसंद है तो मैं इसे विस्कर से ही विस्क कर लेती हूँ।
और अब दाल के अंदर डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने दो से ढाई गिलास जितना पानी डाल दिया है। दाल में थोड़ा सा पानी ज़्यादा रहेगा क्योंकि ढोकली हमारी पकेगी दाल के अंदर, इसीलिए पानी थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा। तो चलिए यहाँ पे ढोकली के आटे ने भी रेस्ट कर लिया है दस मिनट के लिए। तो अब इससे हम बना लेते हैं ढोकली। तो ढोकली बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो पेड़े बना लिए हैं आटे के और थोड़े से बड़े रखेंगे क्योंकि यहाँ पे हमें बड़ी सी रोटी बेलनी है। पेड़े को हम सूखे आटे में लपेट के उसे बेल लेंगे। तो यहाँ पे ढोकली को हमें एकदम पतला नहीं बेलना है, थोड़ी सी मोटी रखेंगे, मतलब कि बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं, मीडियम हम उसे बेल लेंगे। अगर हम ढोकली को ज़्यादा पतला बेल लेंगे तो ओवर कुक हो जाएगी और उसका टेक्सचर बराबर नहीं आएगा, और अगर मोटी रखेंगे तो कच्ची रह जाएगी। तो इसे मीडियम ही बेलना है। मैं आपको अभी दिखाती हूँ कि इसे कैसा बेलना है। और आज हवा थोड़ी सी ज़्यादा चल रही है तो मैंने बारी मतलब के विंडो बंद कर दी है। तो ये देखिए इतना हमें इसे बेल लेना है, बहुत मोटी भी नहीं है और बहुत पतली भी नहीं है। तो चलिए अब ढोकली कट कर लेते हैं। तो यहाँ आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कट कर सकते हो, मतलब कि आपको जितने बड़े पीसीस चाहिए, छोटे चाहिए, वैसे आप उसे कट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं छोटे छोटे पीसेस में उसे कट कर रही हूँ। तो इस तरह स्क्वायर पीसेस में उसे कट कर लेना है और इस तरह हमें उसे निकाल लेना है एक बाउल में अलग से। और यहाँ पे मैंने इसी तरह दूसरी बैच भी रेडी कर ली है। तो चलिए हमारी सारी ढोकली बनके रेडी है। यहाँ पे हमारी दाल भी अच्छे से उबल गई है। दाल में अच्छा सा उबाल आ जाए तभी हम ढोकली को इसके अंदर ऐड करेंगे। अगर पहले ही ऐड कर देंगे तो ढोकली नीचे से चिपकने लगेगी। तो ये देखिए सारी ढोकली को मैंने डाल दिया है दाल के अंदर। अगर आपका आटा थोड़ा सा गीला होगा तो आपकी ढोकली एक दूसरे के साथ चिपक जाएगी। तो अगर आटा आपका थोड़ा सा गीला हो गया है तो आप क्या करें, ढोकली को जब बेलें और उसे कट करें तो कट करके उसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क लें और फिर उसको अलग से बाउल में निकाल लें। तो ऐसा करने से ढोकली एक दूसरे के साथ बिल्कुल नहीं चिपकेगी। अब एकदम लो फ्लेम पे ढोकली को हम पकने देंगे। पाँच से दस मिनट में ढोकली अच्छे से पक जाएगी। तो ढोकली पक रही है तब तक हम बना लेते हैं पराठे। तो ढोकली का जो आटा बच गया था उससे मैं ये पराठे बना रही हूँ। ये पराठे टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगते हैं, इसीलिए मैं ढोकली का आटा थोड़ा सा ज़्यादा ही गूंथ लेती हूँ क्योंकि मेरे घर में ये पराठे सबको बहुत ही पसंद है। इसे आप गुड़, दही, चाय, अचार किसी के साथ भी आप खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इस पराठे को भी हम थोड़ा सा मीडियम ही बेल लेंगे। जिस तरह हमने ढोकली के लिए बेला था उसी तरह मीडियम बेल लेना है, लेकिन साइज़ थोड़ा सा हम छोटा रखेंगे, ढोकली के जितना बड़ा नहीं बेल लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे हम सेक लेंगे। तो ये देखिए इस तरह सारे पराठों को मैंने रेडी कर लिया है। तो फटाफट से पराठे बन जाते हैं। तो मैंने बहुत सारे पराठे बना लिए हैं। तो चलिए पराठे भी रेडी है। यहाँ पे हमारी ढोकली भी पक गई होगी, तो चेक कर लेते हैं।
तो इस तरह एक ढोकली को ले लेना है और उसे बीच में से कट कर लेना है चाकू से। तो अगर इजीली कट हो रही है तो समझ लेना है कि हमारी ढोकली पक गई है। अगर इजीली कट नहीं हो रही है तो एक से दो मिनट और उसे पकने देंगे। तो ये देखिए इजीली कट हो रही है तो हमारी ढोकली एकदम रेडी है। अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है गुड़। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के गुड़ डाला है क्योंकि जो दाल ढोकली है वो खट्टी मीठी अच्छी लगती है। अगर आपको गुड़ नहीं पसंद है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हो। तो चलिए अब दाल में छोंक लगाने की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से खड़े मसाले निकाल लिए हैं, एक तेज पत्ता, एक लाल सूखी मिर्च, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी और एक मैंने ले लिया है चक्री फूल और थोड़े से मैंने ले लिए हैं कड़ी पत्ते पाँच से सात। और अब पराठे भी ठंडे हो चुके हैं तो मैंने उन्हें रख लिया है कैसरोल में। यहाँ पर मैंने ले लिया है एक वघारिया, उसके अंदर डाल दिया है एक चम्मच भर के तेल, एक चम्मच भर के राई, एक चम्मच ज़ीरा। राई और ज़ीरा फूट जाए फिर डाल देंगे करी पत्ते और सारे मसाले जो हमने निकाल के रखे थे। अब इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच भर के हींग और एक आधी चम्मच भर के लाल सूखी मिर्च। मिर्च डालने के बाद तुरंत ही वघार को डाल देंगे दाल के अंदर। अगर थोड़ी सी देर करेंगे तो मिर्च जल जाएगी और सारा टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो ये प्रोसेस को हमें थोड़ा सा जल्दी करना होगा। तो ये देखिए दाल में हमने छोंक लगा दिया है और उसका कलर कितना बढ़िया लग रहा है। चलिए अब इसे टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा था तो मैंने नमक ऐड किया है और एक चम्मच भर के मैंने डाल दिया है नींबू का रस, क्योंकि ये दाल खट्टी मीठी अच्छी लगती है तो हमने गुड़ डाला था तो मैंने थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल दिया है और लास्ट में डाल दिया है धनिया पत्ती। तो ये देखिए हमारी दाल ढोकली एकदम रेडी है। तो दाल ढोकली को मैंने सर्व कर लिया है, साथ में रख दिया है पराठा और आंवले का अचार। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।